ये हमारी सॉक्स जो है वो पूरी कंप्लीट हो चुकी है। इसका पोर्शन जो सेंटर का है, यहाँ पे हमारी एड़ी है, उसके आगे तक मैंने इस तरह से ये बना दिया है। आप चाहे तो इस साइज़ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं लॉन्ग सॉक्स बना रही हूँ तो इसमें मेरा साइज़ जो है, इसमें मैंने ये लॉन्ग सॉक्स बनाई हुई है। तो उसी के अकॉर्डिंग आप अपना अपना आप जितनी भी आप लेंथ लेना चाहते हो उतनी आप इसकी लेंथ ले सकते हैं। ये हमारी इस तरह से पूरी लॉन्ग सॉक्स तैयार हो गई है। अब हम इसका जो है, इसके पंजे बनाना सीखेंगे, किस तरह से इसको बनाएँगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने ये डिज़ाइन कंप्लीट करने के बाद चार सिलाइयाँ मैंने रेड कलर से बना दी है। अब हम इसके पंजे बनाना शुरू करेंगे। इसको हम पूरा जो है रेड कलर से ही बनाएँगे। अब हम इसको बनाना शुरू करेंगे, इसके पंजे बनाना शुरू करेंगे। इसका जो लास्ट पार्ट है, इसमें हम बराबर फंदों को हम इसमें डिवाइड कर देंगे। बराबर फंदों में डिवाइड करने के बाद इसको हम हाफ तक जो है इसको बुन लेंगे इस तरह से। अब हम यहाँ पे कॉर्नर पे आ गए। ये हमारे 26 फंदे, बैक साइड में 26 फंदे और फ्रंट साइड में आपके जितने भी फंदे हैं आप उनको डिवाइड कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, दो फंदों को इस तरह से, इस तरह से एक साथ बनाएँगे, इस तरह से। फिर एक, दो, दूसरा फंदा भी हम सीधा बुनेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, दो फंदों को फिर से एक साथ में बनाएँगे इस तरह से। पहले हमने दो फंदों का एक किया, फिर दो फंदे बीच में सीधे बुने, फिर से दो फंदों का एक किया, फिर बाकी के फंदे हम सीधे बनाएँगे। आपने पहले फंदों को जो है वो डिवाइड कर लेना है, उसी के हिसाब से आपने अपने फंदों को इस तरह से डिक्रीज़ करना है। जितने भी फंदे आपके बचेंगे तो उनको आपने इस तरह से डिक्रीज़ करते हुए जाना है। इसको हम हाफ तक कंप्लीट कर लेंगे।
यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी हम दो फंदों का एक करेंगे। इस तरह से दो फंदे लिए, दो फंदों का एक किया, सेंटर के दो फंदे एक, फिर से दूसरी सिलाई में लेंगे। एक फंदा हमने पहले सीधा बुन लिया, एक फंदा हम यहाँ से सीधा बुनेंगे, फिर दो फंदों का इस तरह से एक करेंगे। बाकी फंदे हम सीधे बुनेंगे। आप चाहें तो इसको चार सिलाइयों में बुन सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको तीन सिलाइयाँ लगा के ही इसको बुन रही हूँ। चार सिलाइयों में आप फंदों को अच्छे से डिवाइड कर सकते हैं। इस तरह से बाकी के फंदे हमने सीधे बुनने हैं। इस तरह से फिर से यहाँ पे दो का एक करेंगे। इस तरह से दो फंदों का एक किया, फिर सेंटर के दो फंदे, एक और एक दो, दो फंदे सीधे, फिर से दो फंदों का एक करेंगे। इस तरह से, इस तरह से बाकी फंदे सीधे। लेफ्ट और राइट में हमने दो फंदों का एक करते हुए जाना है, फिर दो फंदे सेंटर के हमारे सीधे बनेंगे। तो इसी तरह से हम इसको पूरा ही बनाएंगे, बाकी इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। बस हमने दो राइट में दो लेफ्ट में इस तरह से डिक्रीज करने हैं। दो फंदों का एक किया, फिर दो फंदे बुने, फिर से दो फंदों का एक किया। चार फंदे जो है हम लेफ्ट और राइट से एक साथ में दो का एक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पहुंच गए, फिर से दो का एक करेंगे, सेंटर में दो फंदे, पहला फंदा ये हो गया, फिर एक और फंदा सीधा बनाएंगे, इस तरह से। फिर दो फंदों का एक किया, इस तरह से। तो इसी तरह से हमने इसको रिपीट करते हुए जाना है और पूरा इसको कंप्लीट करना है। उसके बाद हमारे पास, जब तक हमारे पास चार फंदे नहीं बच जाते, दो फंदे जो हमने सेंटर में सीधे बुने हैं राइट साइड में और जो दो फंदे लेफ़्ट साइड में जो सेंटर में है, जब तक वो नहीं बच जाते, तब तक हमने इसी तरह से इसको बनाते हुए जाना है। तो इस तरह से मैंने इसको पूरा कंप्लीट कर दिया। यहाँ पे हमारे पास आप देख सकते हैं चार फंदे बच गए हैं। अब हमने क्या करना है, धागे को कट करके चारों फंदों को सुई में हमने डालना है और इसको अंदर की तरफ़ हमने टक करना है। बाहरली साइड से नहीं, बल्कि अंदरली साइड को इसको टक करना है। इस तरह से आप देख सकते हैं हमारी पूरी जो सॉक्स है वो बन के तैयार होगी। आप चाहें तो जो ये यहाँ से डिक्रीज़ किया, आप इसको दूसरी तरह से भी इसको डिक्रीज़ कर सकते हैं। ये इसकी फ्रंट साइड है और ये इसकी बैक साइड है। इस तरह से आप चाहे तो अगर आप ज़्यादा आगे को पंजा बढ़ाना चाहें तो आप इसको भी बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से ये इसकी फ्रंट साइड है, आप देख सकते हैं। इस तरह से हमारा सॉक्स का पूरा पैटर्न जो है वो कंप्लीट हो जाता है। तो इस तरह से आप इस सॉक्स के पैटर्न को बना सकते हैं। आप चाहे तो इसको और ज़्यादा बना सकते हैं आगे तक। तो इसी तरह से आपने इसको, इस सॉक्स को बनाना है। आपको ये सॉक्स का पैटर्न कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको ये अच्छा लगा तो आप इसको दूसरों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। और ये बिना आप, आपको इसमें बिल्कुल भी सॉक्स को सिलना नहीं पड़ेगा जब आप इसको चार सिलाइयों में बनाएँगे। तो बिल्कुल इसी तरह से ये कहीं से भी इसको आपने इसको सिलना नहीं है, बल्कि ये ऑलरेडी ही राउंड में आपको सॉक्स मिलेगी। तो मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो दूसरों के साथ भी आप इसको शेयर कर सकते हैं।